सारांश में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चेनल और शेर कीजिए हमारे वीडियोस अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी भरपूर लाब मिल सके घड़े का पानी किसी चमतकार से कम नहीं है दोस्तों वर्तमान दोर में सभी लोग फ्रिज का पानी पीते हैं और घड़े के पानी की ओर देखना भी पसंद नहीं करते हैं लेकिन फ्रिज का पानी जहां कई समस्याइं उत्पन करता है वहीं घड़े का पानी हमें लाब पहुँचाता है वस्तुते गरीबों का फ्रिच कहलाने वाले घड़े का पानी स्वास्थे के लिए अम्रित के समान होता। आईए हम आपको घड़े के पानी पीने की खुबियां गिनवाते हैं। भारतिये घड़ों में घड़े का पानी पीडियों से पीया जाता रहा है। इसका कारण यह है कि मिट्टी के बड़े बड़े घड़ों यानि मतकों में ही पहले पानी को एकतर किया जाता था और उनका उप्योग किया जाता था क्योंकि घड़े के पानी से मिट्टी की भीनी भीनी सुकंद आती इसलिए आज भी भहुत से लोग घड़े का पानी पीते हैं घड़े का पानी कई परकार के रोगों को नश्ट करने में कारगर विशे शग्यों का कहना है कि घड़े के पानी में मिट्टी के गुण आ जाते हैं जो हमें स्वस्थ और निरोग बनाते हैं प्रती दिन घड़े का पानी पीने से सर्दी जुकाम और ज्वर होने की अशंका नहीं रहती घड़े में पानी रखने से पानी की अशुधियां दूर हो जाती हैं जिससे हमारे शरीर में टेस्टोस्टेराउन का स्तर बढ़ जाता है ऐसे में जीवनी शक्ति की वृद्धी होती है घड़े के पानी में मिट्टी के शारी ये गुण आ जाते हैं ऐसे में व्यक्ति को पेट दड़ और एसिडिडी की शिकायत नहीं होती फ्रिज की अबेक्षा घड़े का पानी सामाने रूप से ठंडा और शीतल होता है जो शरीर की कोशिकाओं को कोई हानी नहीं पहुचाता फ्रिज के पानी की तासीर गरम होती है जो हमारे शरीर के लिए अत्यन्त हानी कारक है लेकिन घड़े के पानी की तासीर सामाननेता ठंडी होती है जो शरीर को सबल बनाती है प्रात्यकाल खाली पेट एक से दो गलास घड़े का पानी पीने से कबज की आशंका दूर हो जाती है गर्बवती इस्तिरियों को घड़े का पानी पीने की सला दी जाती है और उन्हें घड़े का पानी ही पीना चाहिए क्योंकि पानी से मिट्टी का सिंधापन आने के करण गर्बवती मैलाओं को बहुत अच्छा लगता है घड़े को रंगने के लिए गेरू का इस्तमाल किया जाता जो पानी को शितलता परदान करता है मिट्टी के घड़े में अत्यांत सूक्ष्म छिद्र होते हैं जो पानी को ठंडा करने में साहिक है तो मित्रो यह थे घड़े के पानी पीने के चमत का आप भी घड़े का पानी और अपने आपको निरोग बनाए